नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। जीवन में जब ज्यादा परेशानी हो जाए, आर्थिक तंगी आ जाए या किसी भी तरह की परेशानी हो, दोस्तों आज आप हमारे वीडियो में बताए हुए थोड़े से वह उपाय कर लीजिए जो सिर्फ रविवार के दिन किए जाते हैं। अगर आपके जीवन में कैसी भी समस्या हो, कैसा भी दुख हो, अगर जीवन में धन आना बंद हो गया हो और आप अपने जीवन में अपने भाग्य से हार चुके हों, तो दोस्तों अगर आपने गुड़ का ये उपाय कर लिया जो आपको हम बताने जा रहे हैं, जिससे न केवल अपने जीवन में हर तरह की परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि इन उपायों को करने के उपरांत आप खुद देखेंगे कैसे आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से चला हुआ चला आएगा। हमारे घर में कई ऐसी चीजें होती हैं जो नकारात्मकता को दूर करने में मदद करती हैं और घर में सकारात्मक शक्तियों का वास लाती हैं। ऐसा समझा जाता है कि घर में रखी चीजें समस्याओं को दूर करने में बहुत ही मदद करती हैं और पूरे जीवन में समृद्धि का कारण बनती हैं। ऐसी ही चीजों में से एक चीज है गुड़। आपको बता दूं दोस्तों, गुड़ हमारे भारतीय किचन का एक मुख्य हिस्सा होती है। गुड़ में मौजूद कई औषधीय गुणों की वजह से इसको कई तरीके की खाने की सामग्रियों में इस्तेमाल किया जाता है। तो समझा जाता है जीवन में चल रही कई तरह की समस्याओं का निवारण होता है। गुड़ गुड़ के कुछ आसान totke और उपाय करके हम अपने जीवन में एक सकारात्मक बदलाव ला सकते हैं। न केवल बदलाव ला सकते हैं बल्कि पूरे घर को धन्य और धान्य से संपन्न बना सकते हैं। आप जानकार ये वाकई हैरान हो जाएंगे कि गुड़ जो है वो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल करके रख सकता है। ऐसी चीज है जो हर किचन में आराम से मिल जाता है, मगर यह सिर्फ खाने के ही काम नहीं आता है बल्कि कई और भी फायदों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो हमारे घर सुख समृद्धि से जोड़ देता है। इस कार्य में आज आपको हम जो उपाय बताने जा रहे हैं दोस्तों, यकीन मानिए इसमें आपको गुड़ खाने की कोई जरूरत नहीं है, बल्कि कुछ गुड़ के टुकड़े आपको चाहिए और हमारे वीडियो में बताए हुए उपायों को सही तरीके से आप कर लीजिए। न केवल आपके जीवन से हर तरह की परेशानी चली जाएगी बल्कि अपने जीवन में आप सुख समृद्धि आते हुए देखेंगे। हो सकता है आपको यह सारे उपाय अंधविश्वास की बातें लगे, परंतु दोस्तों ज्योतिष और वास्तुशास्त्र में गुड़ को सबसे ज्यादा उत्तम श्रेणी में रखा गया है। कहा जाता है कि जीवन में सुख समृद्धि लाने के और जीवन के हर तरह की समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए गुड़ का उपाय किया जाए तो कभी भी ये उपाय विफल नहीं जाता है। का जो दिन होता है वो भगवान सूर्यदेव जी को समर्पित होता है। सूर्यदेव जी के हाथों में ही आपके जीवन के ग्रहों का लगातार होता है। ऐसा समझा जाता है कि अकेले आप सिर्फ सूर्य।
देव जी की पूजा पाठ करना शुरू कर दें तो न केवल आपके नौ के नौ ग्रह आपको अनुकूल फल देना शुरू कर देंगे, बल्कि आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव आएगा। अच्छा, आपने ये बात भी देखी होगी कि जो आपके घर के बड़े बुजुर्ग होते थे वो रविवार को भगवान सूर्यदेव जी को जल अर्पित जरूर ही करते थे। आपके घर के बड़े बुजुर्ग हो गए या पुराने लोग हो गए, उनको ये बात पता है दोस्तों की भगवान सूर्यदेव जी को अगर जल भर अर्पित कर दिया जाए तो उनकी वो कृपा मिलती है कि जिसके उपरांत जीवन से हर तरह की समस्याएं खत्म हो जाती है। परंतु दोस्त तो आपको ये बात नहीं पता होगी कि आखिर सूर्यदेव जी को जल अर्पित कैसे किया जाता है, जल में क्या-क्या चीजें डाल के अर्पित की जाती है जिसके उपरांत हमारे जीवन से हर तरह की समस्या खत्म हो जाए। वो जानकारी आपको आज के इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं। गुड़ के वह उपाय हम बताएंगे जो आपने रविवार के दिन दो, चार, पाँच, छह मिनट निकाल करके करिए। न केवल आपके जीवन के हर दुख से आपको मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि सूर्यदेव जी की कृपा से आपके तारे, आपके ग्रह, आपके राहु, आपके केतु आपका साथ देंगे। आपके जीवन में आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा और आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करेंगे। आपके जीवन में आपके ऊपर धन की वर्षा होगी। इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि सूर्यदेव जी की कृपा आप पे और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, सूर्यदेव जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में आप बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं। तो दोस्तों, अगर आप भी सच्चे सूर्य भक्त हैं तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय सूर्यदेव जी की। दोस्तों, अब जितने भी हम आपको उपाय बताने आ रहे हैं यह ऐसे सटीक उपाय हैं जिन उपायों में सिर्फ आपका पाँच छह मिनट रविवार के दिन खत्म होगा और इन उपायों को करने के उपरांत आप अपने जीवन में खुद ही एक चमत्कारी बदलाव देखेंगे। इसीलिए सारे उपायों को कहीं पर लिख लीजिए। इन उपायों को करने की मुहूर्त क्या है वो भी लिख लीजिएगा। सबसे पहला जो प्रयोग है वो एक ऐसा प्रयोग है जो आपके जीवन के, के दोष को खत्म कर देगा। आप मेहनत करते हैं, आप परिश्रम करते हैं, आपको उसका फल नहीं मिलता है, आपके घर में रोज लड़ाई झगड़ा होता रहता है, आपके घर की बरकत रुक गई है, उन्नति रुक गई है, आप इस चीज को लेकर के बड़ा ही परेशान है, तो इसकी मुख्य वजह क्या हो सकती है? इसकी मुख्य वजह यही है कि आपके जीवन में मंगल दोष है, शनि दोष है, या मान लीजिए आपकी कुंडली में सूर्य दोष है, या हो सकता है आपकी कुंडली में चंद्रमा नीच राशि पर चला गया हो। तो दोस्तों, हर तरह के दोष के लिए आपको अलग-अलग उपाय करने की जरूरत नहीं है। यह उपाय लगातार ग्यारह रविवार कर लीजिए। ग्यारह रविवार के उपरांत आप खुद देखेंगे कि आपके जीवन में जो भी आपका दोष है वह खत्म हो जाएगा और आप जिस कार्य को भी।
शुरू करेंगे उस कार्य में आपको कामयाबी प्राप्त होगी, परंतु इसके लिए कुछ चीजें आपको चाहिए होंगी। जैसे एक तांबे का आपको लेना है। हर रविवार को नहाने धोने के उपरांत एक तांबे का लोटा लीजिए, उसमें शुद्ध जल भर लीजिए और दो चार बूंद गंगाजल डाल दीजिएगा। गंगाजल किसी भी पूजा घर में दस बारह रुपए का मिल जाता है। दो चार बूंद गंगा जल डालने के उपरांत उसमें आपको इक्कीस चावल के दाने डालना है, थोड़ी सी कुमकुम डालनी है। कुमकुम का मतलब होता है जो आप लोग तिलक लगाते हैं उसमें कुमकुम का इस्तेमाल होता है। पूजा घर में बड़े आराम से मिल जाती है। कुमकुम डाल दीजिए, एक चुटकी एक लाल गुलाब डाल दीजिए और थोड़ी सी गुड़ की बेली डाल दीजिए। सुबह नहा लिया आपने, धो लिया, सफेद वस्त्र का धारण कर लीजिए, अपने घर की छत पर जाइए। अब आपको यही पानी जो आपने जिसमें आपने कुमकुम चावल गुड़ डाला है, ये आपको सूर्य देव जी को चढ़ाना है। अब सूर्यदेव जी जब ये आप अर्पित करें तो इस बात का ध्यान रखिएगा, जो पानी गिर रहा है उसकी गिरती हुई धार से ही आपको सूर्य देव जी को देखना है और ओम सूर्याय नमक का जाप करते रहना है। जितनी देर पानी गिरेगा यह उपाय आप ग्यारह रविवार कर लीजिए। दोस्तों, जीवन में कैसा भी दोष हो, मंगल दोष, शनि दो, सूर्य दोष, चंद्रमा नीच राशि पे हो, उसका प्रभाव ना हो जाएगा, मतलब खत्म हो जाएगा। ये एक महा उपाय है जो आज का नहीं बल्कि पुरातन काल के समय का महा उपाय। इस बात पर तुरंत ही वीडियो लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में जय सूर्यदेव लिखना मत भूलिएगा। दूसरा उपाय है नौकरी प्राप्ति का महा उपाय। आप ये देख रहे हैं कि आपसे कमजोर व्यक्ति की नौकरी लग गई है और आप वहीं के वहीं बैठे हुए हैं, आपकी नौकरी नहीं लग पा रही है और आप इस चीज को लेकर के बड़ा ही तंग आ चुके हैं, बड़ा परेशान आ गए हैं। तो आपको क्या करना है, देखिए ग्यारह रविवार आपको यह उपाय करना है जो आपको हम बता रहे और आपकी मनचाही मिल जाएगी। चाहे प्राइवेट नौकरी हो चाहे सरकारी नौकरी हो, कुल मिला के आपके जीवन में आपको एक नौकरी मिलेगी ही मिलेगी। क्या करना है, आपको हर रविवार को सबसे पहले नहा लीजिए, धो लीजिए। आप लोग सादा जल भी चाहे तो भगवान सूर्यदेव जी को चढ़ा सकते हैं, या जो भी हमने आपको मिश्रण बताए थे, चावल कुमकुम है, गंगाजल और गुड़ के उस तरीके से भी आप चढ़ा सकते हैं। भ सूर्य देव जी को जल चढ़ाने के उपरांत सौ ग्राम, पाँच सौ ग्राम जैसी आपकी इच्छा हो थोड़ा सा गुड़ ले लीजिए और किसी भी मंदिर में ले आकर के दान कर दीजिए। यह उपाय करने के उपरांत सूर्यदेव जी की आपको वो कृपा मिलेगी कि नौकरी जो आपकी बाधाएं आ रही थी वो बाधाएं खत्म हो जाएंगी और सूर्य देव जी के आशीर्वाद से आपकी मनचाही नौकरी आपको मिल जाएगी। दोस्तों, इस उपाय को करके आप अपने जीवन में हर तरह के से बच सकते हैं।
तीसरा उपाय जो हम आपको बताने आ रहे हैं दोस्तों वो है बाधाओं पाने से मुक्ति का उपाय। दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप छोटे छोटे भी काम करते हैं, आप देख रहे हैं लगातार उसमें बाधाएं आ रही हैं, आप कोई बड़ा काम करना है तो वो बाधाओं की वजह से हो ही नहीं पाता, तो आपको क्या करना है, कोई भी दिन हो, रविवार, सोमवार, शुक्रवार, कोई भी दिन हो, घर से निकलने से पहले थोड़ा सा गुड़ और पानी ले लीजिएगा, उसके उपरांत निकलिएगा। अब मान लीजिए आप डायबिटीज है तो आपको क्या करना है, आप घर से निकलने से पहले एक लाल कपड़े में थोड़ी सी गुड़ की थैली रख कर के अपने दाईं जेब में रख लीजिएगा और फिर अपने काम के लिए जाएगा। अब मान लीजिए जेब भी नहीं है आपके पास तो अपने बैग में रख लीजिएगा, बस अपने साथ थोड़ा सा गुड़ रखिएगा। समझा जाता है गुड़ साथ में रखने से आपके ऊपर जो आने वाले दोष बाधाएं होती हैं वो गुड़ सुख लेता है और आप अपने कार्य में सफल हो जाते हैं। दोस्तों आपके जीवन में आपका दुर्भाग्य एकदम आपके पीछे ही पड़ गया है, आप इस चीज को लेकर के बड़ा ही परेशान हैं, तो पांच रविवार या लीजिए जो आपको हम बताने आ रहे हैं, आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। ये एक महा उपाय है और ये आपके घर के बड़े बुजुर्ग भी ये उपाय जानते होंगे। देखिए, एक गाय जो होती है उसमें तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गाय के गोबर में माँ लक्ष्मी जी का वास होता है, गोमूत्र में माँ गंगा जी का वास होता है, गाय की सींग के बीच में भगवान भोलेनाथ का वास होता। मतलब गाय जो है वो ऐसे ही हमारी माँ नहीं कही गई है। दोस्तों गाय को माँ कहने की कई वजह है। तो अगर आप लोग लगातार पांच रविवार अपने घर पर ग्यारह ग्यारह रोटी बनवा कर के उस पे आप लोग थोड़ी सी गुड़ की भेली रख कर के भी गाय को खिला देते हैं जो आपके घर के पास टहलती रहती है, दोस्तों आपका दुर्भाग्य सौभाग्य बदल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको तैंतीस कोटि देवी देवताओं के साथ महादेव, माता लक्ष्मी जी, माता गंगा जी का आशीर्वाद मिलेगा और आप अपने जीवन में अपने दुर्भाग्य से मुक्त हो। अब जो उपाय हम आपको बता रहे हैं ये उपाय थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत ही साधारण सा उपाय है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन से धन संबंधित परेशानियां से आपको मुक्ति मिल जाए तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए, आप लोगों को रविवार के दिन, रविवार का दिन क्योंकि सूर्य देव जी का दिन होता है, इस दिन अगर आप लोग एक कंबल हो गया या कोई ऐसी चीज हो गई जिससे किसी गरीब की मदद हो सके, उसमें थोड़ा सा गुड़ रखकर के दान कर दीजिए। कंबल हो गया, कपड़ा, छतरी हो गई, ऐसी चीज से किसी भी गरीब व्यक्ति का मदद।
हो सके या चावल ही हो गया, ये इस पे थोड़ा सा गुड़ रख करके किसी भी व्यक्ति को जो मंदिर के बाहर बैठे भिक्षुक होते हैं उनको अगर आप दान कर दें तो इससे आपको सूर्य देव जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। और दोस्तों आपके जीवन में जो बेफिजूल खर्ची हो रही है वो बेफिजूल खर्ची रुक जाती है। आपके जीवन में जो परेशानियां, दिक्कतें हैं वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाती हैं। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं ऐसी ही एक और नई वीडियो में। तब तक खुश रहें, मस्त रहें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।